फ्रेंड्स, आपको बहुत से क्वेश्चन होंगे जैसे कि Scholarship कहाँ तक आई, या फिर Scholarship को आपकी कॉलेज से अप्रूव हुई होगी या नहीं, आपको कैसे पता चलेगा, या फिर Scholarship आएगी तो आपको कितनी मिलेगी, या Scholarship आपकी रिजेक्ट तो नहीं हुई होगी। ऐसे बहुत से Questions के आंसर फ्रेंड्स हमको मिलेंगे। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना, आपके सारे Questions के आंसर आपको मिल जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं हमारे स्क्रीन के ऊपर। तो हमें ओपन करना है क्रोम ब्राउज़र या कोई भी ब्राउज़र, वहाँ से हमें ओपन कर लेना है गूगल, और गूगल पे हमें सर्च करना है Mahadbt, M A H A D B T. Friends, हमें ये सर्च करके जो फर्स्ट वाली साइड आएंगी तो वहाँ पे हमें क्लिक करके इस साइट को ओपन कर लेना है। ये गवर्नमेंट की साइट है फ्रेंड्स। तो जैसे ही साइट ओपन होती है ऐसा कुछ इंटरफेस आएगा और आपको पोस्ट मैट्रिक पे क्लिक करना है। आप मेरे कर्सर को फॉलो करना। और ऐसा इंटरफेस आने के बाद आपको जो राइट साइड में ऑप्शंस दिखेंगे, देखिए ये राइट साइड, राइट साइड में ऊपर ऑप्शन है न्यू एप्लीकेंट, तो आपका नया है तो वहाँ पे अप्लाई कीजिए। आपका ऑलरेडी तो लॉगिन करना है हमें, तो हमें लॉगिन पे क्लिक करेंगे। लॉगिन पे क्लिक करने का फ्रेंड्स आपको इन्फॉर्मेशन फिलअप कर लेना है पूरी, आपकी आईडी और नीचे पासवर्ड, और नीचे मैं कैप्चा भर देता हूँ। मैंने इन्फॉर्मेशन फिलअप कर दी है और लॉगिन करना है। आप पासवर्ड भूल गए तो फॉरगेट पासवर्ड पे क्लिक करके फॉरगेट कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो मेरी आईडी लॉगिन हो चुकी है फ्रेंड्स। तो इसके बाद आपको करना है लेफ्ट लेफ्ट साइड में यहाँ पे नीचे ऑप्शन से ऑप्शन है एक फ्रेंड्स माय अप्लाइड स्कीम का, देखिए इसके ऊपर वाला माय अप्लाइड स्कीम का फ्रेंड्स, आपको यहाँ पे क्लिक करना है। फ्रेंड्स, आप जैसे ही यहाँ पे क्लिक करेंगे कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा और आपको ऐसे कुछ इंटरफेस मिलेगा जहाँ पे अप्रूव आपकी एप्लीकेशंस होंगी और यहाँ पे आपकी रिजेक्ट हुई होंगी तो, और यहाँ पे आपकी अगर फंड आया होगा तो होंगी। तो हमें करना है अप्रूव एप्लीकेशन में, तो इधर एप्लीकेशन आईडी वगैरह है और आपने जो स्कीम में अप्लाई किया है तो आपको इधर राइट साइड में मिलेगा ऑप्शन चेक redeem status, तो हमें यहाँ पे क्लिक करना है फ्रेंड्स। यहाँ पे क्लिक करने का फ्रेंड्स कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। तो किस किस को आती है फ्रेंड्स साल भर की, और किसी किसी फर्स्ट सेम और सेकंड सेम ऐसा कुछ आता है मेरे हिसाब से शायद। तो अगर मैं सही हूँ तो मुझे लास्ट ईयर ऐसी कुछ आई थी फ्रेंड्स सात सौ बयालीस रुपये। तो आप नीचे करेंगे तो ये बाकी की डिटेल्स है, आप पढ़ना चाहे तो पढ़ सकते हैं। कॉलेज की ट्यूशन फी वगैरह इतना टोटल चार्जेस है कुछ, तो हमें इससे मतलब नहीं फ्रेंड्स, हमें देखना है ऊपर के साइड में कि हमारी Scholarship आई है नहीं। तो मैं आपको मेरे लास्ट ईयर की दिखा देता हूँ, मुझे आई थी फर्स्ट ईयर की। तो माई अप्लाइड हिस्ट्री में वहाँ पे करना है आपको क्लिक फ्रेंड्स। वहाँ पे करने के बाद आपको ईयर सिलेक्ट कर लेना है। मैं 2018-19 सिलेक्ट कर लेता हूँ। तब मेरी एडमिशन आईटीआई में थी, तब मैंने फॉर्म नहीं भरा था, तो मैं यहाँ पे चेक कर लेता हूँ कि मुझे आई थी कि नहीं। तो मुझे तब तो आई नहीं थी फ्रेंड्स, क्योंकि मेरा तब आईटीआई चल रहा था। अब मैं ईयर चेंज कर लेता हूँ फ्रेंड्स। तो इस ईयर 2019 और 20 में मैं था फर्स्ट ईयर में, तो यहाँ पे मैं देख लेता हूँ मेरी Scholarship आई थी। तो यहाँ पे आप अप्रूव पे क्लिक करके सब देख सकते हैं। मैं फंड डिस्बर्समेंट में चेक करूँगा फ्रेंड्स। यहाँ पे चेक करने के देखिए मेरी Scholarship आ चुकी है, मैंने इस स्कीम के लिए अप्लाई किया था। तो इसी तरह आप देख सकते हैं। और आपको बहुत से वीडियो चाहिए ऐसे टॉपिक पे तो मुझे comment box में कीजिए। Thank you.